वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर हमारी वीडियो से आपको पसंद आती है, तो हमारी वीडियो को शेर करें, और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें, ब्लस बैल ऐकन भी दबाईए आज की वीडियो का जो टॉपिक है, बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग है, कुछ साल पले हम देखते थे कि हमारी जो जीने की जरूरत थी लोगों की, वो थी सिर्फ तीन चीज, खाना चाहिए था, कपड़ा चाहिए था, और रहने के लिए घर चाहिए था, तीन चीजों में लोगों का गुजारा हो जाता था, लोगों की जिन्दगी इसमें चलती थी, बट अभी ऐसा टाइम आ चुका है, कि लोगों को रोटी, कपड़ा और मकान के साथ साथ, मुबाइल की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है, यह ऐसा नीड हो गया है लोगों में, क बचों में, बड़ों में, सब में, मुबाइल की जो आदत है, या फिर मुबाइल को यूज है, यह कहिना कि हमारे लिए अच्छा भी है और बुरा भी है, इसके जो अच्छा ही है, जो अगर हम उसको लिए अच्छा यूज कर रहे हैं, हम नॉलिज के लिए यूज के लिए या फिर स्टडी के लिए यूज कर रहे हैं कोई भी पढ़ाई के लिए यूज कर रहे हैं और इस लिमिटेड टाइम के लिए यूज कर रहे हैं तो यह बहुत ही अच्छी चीज है अगर हम इसके लिए एक्सेज यूज कर रहे हैं अन्यासरी कुछ भी देखने के लिए टाइ रहेगा ये तो आपको पता ही है तो हमको इस चीज को टैकल करने की बहुत ज़्यादा ब जरूरत है हमको मालूम होना चाहिए के हम कितना यूज करें यहां और अपने बच्चों को कितना यूज तक है अधार आथ पड़ता है और हम जो है ना कंपल सरी उसमें जो बना टाइम ज्यादा दे रहे हैं अब काम करते-क्रते अगर मूबाइल निकाल लेते हैं टाइम पास के लिए तो इसमें आदा एक घंटा निकल जाता है तो उस पर भी हमको जो होना ध्यान देना है कि हमको मुबाइल अमतब एडिक्शन की तरफ जाना है या फिर उसका इमिटर्ड यूज करके आप सेफ रहिए और अपने बच्चों को भी सेफ रहिए टेकनोलोजी का यूज अच्छी चीज में अगर आप करते हैं तो आपके लिए ही फाइदे मन है यह वीडियो कैसे लेगी हमारे नीचे कमेंट करके बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए मिलते हैं एकली वीडियो में थैंक्यी फर वाचिंग इस वीडियो